Hello friends, easy to healthy kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दीपावली आने वाली है, मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी आप सबके घरों में हमेशा विराजमान रहें। हैप्पी दीपावली। तो आज हम लोग दीपावली के लिए घर पे ही मिठाई बनाएंगे, जिसे आप घर पे भी एंजॉय कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स को गिफ्ट भी कर सकते हैं। तो चलिए फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई को गर्म कर लिया है और ये घर का बना हुआ खोया है। तो ये खोया आधा किलो है, 500 ग्राम के करीब में। तो इसे हम लोग थोड़ा सा गर्म करके भून लेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। और फ्रेंड्स मैं बता दूं कि मैं जब खोया बना रही थी तो उस वक्त मैं चीनी मिलाकर इसमें मिक्स कर ली थी। तो अभी मैं खो, खोए में चीनी नहीं मिलाऊंगी। अगर आप बाज़ार के खोए से बना रहे हैं तो अभी जैसे मैं गरम कर रही हूँ तो इस वक्त आप शुगर पाउडर मिला सकते हैं इसमें और इसे अच्छे से थोड़ा सा सुखा कर भून लें और उसके बाद मिठाई बनाएं, बहुत अच्छी बनेगी। तो ये खोया को मैंने फ्रिज में रख दिया था, तो मिठाई बनाने के लिए इसे थोड़ा सॉफ्ट करना पड़ेगा। तो अभी मैं थोड़ा सा गर्म कर लेती हूँ। यहाँ पे मैंने दो तीन इलायची को कूट लिया है और उसे अब इसमें मिक्स कर रही हूँ, जिससे थोड़ा सा अच्छा फ्लेवर आ जाए मिठाई में। और इस मिठाई की जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छी है, क्योंकि इसमें chocolate पाउडर और ये खोया से बना है तो बहुत ही अच्छी टेस्ट है इसकी। तो करीब करीब खोया जो है हमारा सॉफ्ट हो चुका है, अच्छे से भून चुका है। तो बिल्कुल लाल नहीं करना है यहाँ पे खोया को, बस इस स्टेज पे ही गैस को ऑफ़ कर दें। और अब मैं आधा खोया को निकाल लूँगी और आधे में मैं Cocoa Powder मिक्स करूँगी। तो 250 ग्राम के करीब में मैंने खोया को अलग कर लिया है और 250 ग्राम खोया में मैं एक चम्मच भर कर, एक टेबल स्पून भर के यहाँ पर Cocoa Powder मिक्स कर रही हूँ। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लें और फ्लेम को ऑफ ही रहने दें। तो ऐसे तो मैंने मिठाई की बहुत सारी Recipe डाल रखी है, आप ड्राई फ्रूट की भी मिठाई को बना सकते हैं दीपावली पे और उसे भी फ्रेंड्स को गिफ्ट कर सकते हैं या फिर भाई दूज पे भी उसे बना सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है और अब इसे ठंडा हो, ठंडा कर लेंगे।
तो ये ठंडा हो चुका है और अब हम लोग इसे बनाना शुरू करते हैं। तो दीपावली के शुभ अवसर पे हम लोग ये मिठाई बना रहे हैं। तो मैं इसे Barfi का शेप नहीं देकर मैं इसे दिए का शेप दूंगी। आप चाहें तो ये इसे Barfi के शेप में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पूरी के जैसा बनाकर इसमें गड्ढा कर ली हूँ और अब मैं इसे दिए का शेप दूंगी। तो मैं इसे चौकोर दिया बनाऊंगी, चार कोन वाला जो दिया होता है वो बनाऊंगी। आप चाहें तो एक कोन वाला दिया भी बना सकते हैं या गोल भी रख सकते हैं, जो भी आपको easy लगे बनाना। और अब मैं इसके अंदर घी के साथ बाती बनाऊंगी। तो ये घी हो गया और इसी से मैं ऊपर थोड़ा सा इसकी पॉइंट बना दूंगी, जिससे ये बाती जैसा भी हो जाएगा। और ऐसे ही हम लोग सारे दिए को बना लेंगे। उसके बाद इसमें थोड़ा सा इसे सजाएंगे, इसे डेकोरेट करेंगे। तो ये देखिए बहुत ही सिंपल है बनाना। थोड़ा सा ये अभी गीला है, फ्रिज में रखने पे ये सेट हो जाएगा, लेकिन फिर बनेगा नहीं, इसलिए इसके थोड़ा सा बाहर जब थोड़ा हल्का ठंडा करके इस, इसे बना लें, उसके बाद इसे फ्रिज में रख दें, ये बहुत अच्छा से सेट हो जाएगा। इसे नॉर्मल टेम्परेचर पे ही ठंडा करना है, फ्रिज में रखकर ठंडा नहीं करें। तो ये देखिए मैंने सारे दियों को बना लिया। मैंने कुछ तरह, इस तरह से दिए बनाए हैं, एक कोन वाली, और बाकी सब दियों को मैं चौकोन वाली बनाई हूँ। और अब मैं इसे सिल्वर बॉल से डेकोरेट कर दूँगी। आप चाहें तो यहाँ पे बादाम को पतला पतला काट कर उससे भी डेकोरेट कर सकते हैं। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है और टेस्ट तो बहुत ही लाजवाब है इसका। और आप इसे पंद्रह से बीस दिन तक रखकर आराम से खा सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ना ही ये ख़राब होगा। तो ये देखिए दिया सज गया है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। और अब मैं लिक्विड येलो कलर से थोड़ा सा इसका पॉइंट को कलर कर दे रही हूँ ताकि ये और भी सुंदर लगे देखने में। जब हम लोग दिया में बाती लगाते हैं तो उसमें थोड़ा सा उसे ऊपर का कलर को जो पॉइंट होता है उसे हम लोग रेड कलर से मौली से, सॉरी रौली से उसे थोड़ा सा रेड कलर दे देते हैं तो वो अच्छा लगता है देखने में। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा येलो कलर से इसे डेकोरेट कर रही हूँ। ये फूड कलर है, इस पे रोली नहीं लगा सकते हैं, इसलिए ये फूड कलर से ही मैं इसे थोड़ा सा डेकोरेट कर रही हूँ। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में। और थोड़ा सा मैं इसे पिस्ता से डेकोरेट कर दे रही हूँ।
आप चाहें तो यहाँ पे नारियल पाउडर भी डाल सकते हैं ऊपर से, डेसिकेटेड कोकोनट। तो देखिए दीपावली के लिए दिया बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब इसकी प्लेटिंग कर देते हैं। आप चाहें तो इसे डब्बे में भर के रख सकते हैं। तो चलिए, ये दिया मैंने घर पे ही बनाया है और इसे मैं अपने हाथ से सजा के डेकोरेट करके आप सबको बता रही हूँ। तो चलिए फिर एंजॉय कीजिए। Happy Deepawali. Thank you, bye bye.